अधाब अजीज तलबा आज हम बिये आनर्स साले दुवम के इकांटेंट अस्बाख की तद्रिस के तहट अर्दू के मश्यूर नजम को शायर नूनमी मराशिद की एक नजम शायर दर्मानदा का मुतालिया पेश करते हैं इससे पहले के हम नूमी मराशित की नजम शायर दर्मानदा पढ़ें आईए देखें के शायर के हालात जिन्दगी क्या हैं अजीज तलबा नूमी मराशित उर्दु नजम के मश्यूर शायर गुजरे हैं और खास्तर से उन्होंने आज़ाद नजमे लिकर मगबूलियत हासिल किये हैं आपको यह बताते हैं चले के आज़ाद नजम किसे कहते हैं आज़ाद नजम दरसल नजम की एक ऐसी खिसम को कहते हैं जिसमें काफिया और रदिफ की पावंदी नहीं होती मिस्रे छोटे बड़े होते हैं लेकिन नजम में बहर और वजन की पावंदी की जाती है और बहर के किसी रुकुन को मुन्तखिब करते हुए अरकान की कमी बेशी के साथ नजम लिकी जाती है अर्दो में आज़ाद नजम दिकारी का सिलसला अंग्रेजी से शुरू हुआ इसे फिरी वर्स कहा जाता है अर्दो में आज़ाद नजमे लिकर शुरत पाने वाले शुरा में जाननिसार अख्तर, अली सरदार जाफरी, अख्तर अलीमान, नूनमी मराशित, मगदूम, फैज अहमद फैज, अहमद नजीम खास्मी और कलिल الرह्मान आजमी जैसे शायर मशूर है आईए, अब हम अर्दो में आज़ाद नजम को फरुग देने वाले नामवर शायर, नूनमी मराशित के हालात जिन्दगी और उनकी शायरी के खुसुसियास से वाकिफियत हासिल करते हैं नूनमी मराशित का असली नाम नजर मुहमद राशित था, वो 9 नूंबर 1910 को आकाल गड़ जिला गुजरान वाला में पैदा हुए अप्तिदाई तालीम आकाल गड़ और आला तालीम गवर्नमेंट काले लाहूर से हासिल की उन्होंने पंजाब यूनिएसिटी से 1930 में बी ए आनट्स और 1922 में माशियास से मे किया चोथी जमाश से मे तक अंग्रेशी जबान में तालीम हासिल की अर्दो और फार्सी से महब्बत उन्हें अपने वालिद और दादा से विरासत में मिली गालिब इखबाल हाफिज शीराजी और साधी से राशित का तारुफ उनके वालिद फजल इलाही चिस्ती के ही तुफेल हुआ गवर्नमेंट कालिज लाहोर में तालीम के दोरान राशित मशूर अदब रिसाला रावी के एडिटर मुकरर हुए बाद में कुछ वक्त के लिए वो ताज़ और नजीब अबाबादी के रिसाले शहकार की भी इदारत करते रहे कुछ अड़सा मुलतान में कमिशन राफिस में उन्होंने सरकारी मुलाजिमत की और इसी दरण राशित ने अपनी पहली आज़ाद नज्म जुरत परवाद लिखी जो के उनके पहले मजमुए मावरा में शामिल है 1949 में राशित आलिन्जा रेडियो से वाबिस्ता हो गए और कुछ अरसे बाद उन्हें प्रोग्राम डायरेक्टर बना दिया गया तक्सीम के बाद रेडियो पाकिस्तान में वो रीजनल डायरेक्टर के उहदे पर काम करते रहे कुछ अर्सा उन्हें पाकिस्तान की तरफ से अखवाम मुटहदा के सदर रफ्तर न्यूयार्ट में भी खिद्मात अंजाम देने का मुखा मिला वजीफे पर सुब्ध दोशी के बाद उन्होंने इंगलिस्तान में मुस्तखिल सकूनत अख्तियार कर ली और 9 अक्तवर 1975 को लंदन में उनका इंतिकाल हुआ नूनमी मराशित के चार शेरी मजमुएं शायर हो चुके हैं मावरा, एरान में अजनबी, ला इनसान, गुमा का मुम्किन इसके अलावा उनकी जदीद फारसी शायरी के तराजिम भी शायर हुए अजीज तल्बा, ये थे नूनमी मराशित के मुक्तसर हालात जिन्दगी आईए अब देखते हैं के उनकी शायरी की खुसूसियत क्या है 20 वी सदी की 3 और 4 दहाई में अर्दो शायरी में बागियाना रविश के जरिए जो शोरा मशूर हुए उनमे नूनमी मराशित और मिराजी अहम है तरकी पसंद तहरीक जब अपने अरूज पर थी इसी जमाने में 1949 में हल्क अरबाब जोख के नाम से एक तहरीक का खियाम अमल में आया इस दोर की अर्दो नजम में मौज़वाती तनौव पैदा हो गया जैसे तनहाई, खौफ, जिंस, माशिरती जबर, तबकाती नाहमवारी, बेसुकूनी, बेहिसी, हिसासियत, अखलागी रिवायात और खदरों की शिकिस्त, हैयती तजरूबात, इसका मुक्तलिफ तसवर, फर्द की तनहाई और जदीद मेकानिकी दोर में इनसान की नाकदरी का नोहा जैसे मौज़वात उस दोर की शायरी में जेरे बहस आए, इस दोर में मगरबी नजमों के काफी तराजिम भी हुए, उस दोर की नजमोई की सबसे अहम खुबी यह है, कि इसमें मकसदियत को खे पर बात कहे दिया गया, यानि शायरी का कोई मकसद नहीं रहा, अब जिन्स और मजभ जैसे हिसास मौज़वात पर भी नजमे कही जा सकती थी, उस दोर के शोरा ने आज़ाद नजम को इजहार का जरिया बनाया, और हैयत, रंग औ आहंग, और उसलूब, हर तरा से शायरी म नया रंग पेश किया, जो उस वक्त के कारईین और नाकिदین के लिए बिलकुल नया अंदास था, उन शोरा पर इलजम आयत किया गया, कि उनकी शायरी में इभाम है, इभाम से क्या मुराद है, इभाम में होता यह है, कि कही वी बात के माने वाज़े नहीं होते, यानि बात क शुपा कर पेश किया जाता है, शायर क्या कहना चाहता है, इस से कारी को उलजन होती है, इस तर्थ की शायरी में आगे रहने वाले शोरा में मीराजी और नूनमी मराशिद अहम है, नूनमी मराशिद ने उर्दू नजम के डिक्शन से बगावत कर दी, यानि राशिद ने उर्दू शायरी के मरावज़ अलफाज से बहुत हद तक इनहराफ किया, और अपने लिए नए लफजों का इन्तिखाब किया, उनके तखलीखी जहन ने उर्दू नजम के मरावज़ सांचों को खुबूल नहीं किया, और उन्हें तोड़ खोड़ कर रख दिया, उनके तर भी नजमनिगारों से मतासिर थे, इसलिए उनकी नजमों में अफसानवी और ड्रामाई अंदास नजर आते हैं, फरंगी सामरा से दुश्मनी, जिंसियात और असातीरी हवाले राशित के खास मवज़वात हैं, राशित पर उर्यानी, फहाशी और इलहाद को फरुग देने थे, नकी नजमों में अन्दास अलामती था, और उनकी शायरी के अलामती अन्दास को लिए हमारे नाकीदीन को कई बरस लग गए, इलामत से क्या मुराद, इलामत से मुराद, शायर अप्नी नजम में किसी लफ्ध या खियाल को बतर अलामत पेश करता है, और इससे व और ऐसे सुखन फहम कम मिलेंगे जो शेर के तखलीखी अमल की नजाकतों से वाकिफ हों और अपनी शेरी रिवायात से गहरी वाबिस्तगी रखते हों। राशिद के शेरी मदमुएं मावरा से लेकर ला इनसान की नजमों को गवर से पढ़ा जाए तो उनकी शायरी का जो किरदार तश्किल पाता है वो दानिश्वरी के एक रिवायत है जो मश्रिक में रूमी से लेकर अगबाल तक पहले हुए हैं। इसमें रिवायत से बगावत भी है और नए तज्रूबे भी हैं। मावरा की नजमों के किरदार इन फ़ालियत और जवाल पजीर माशरे का इस्तियारा है। दरसल मश्रिक में इस वक्त अपनी जात को पहचानने और अपनी गदर कराने का फुगदान था। एहल मश्रिक का मसला ये था कि वो अपने आप से बेखबर हालात का शिकार हो गए था। नूनमी मराशिद ने मगरिब के शोरा बिलकुस इंगलिस्तान और फिरांस के शोरा से मतासिर होकर नजम दिगारी के फन को नए तरीखों से बरतने की कोशिश की। उन्होंने नजम कहने के अंदाज में नए तज्रूबे किये पाबन नजम के बजाए आज़ाद नजम को फरोग दिया जिसमें मिसरे छोटे बड़े हों अरकान के तेदाद घटती बढ़ती रहती है लेकिन कोई मिसरा वजन से बाहर ना हों। राशिद ने अपने शायर होने का पता अपने जमाने तालिबी इलमी के दोर में ही दे दिया था तब वो रदीफ और काफिये के पाबन थे बाद में उन्होंने रदीफ और काफिये से बेनियाज होकर जो शायरी की वो उन्हीं का कासा बनकर रहे गए उन से पहले और उनके بعد ऐसी शायरी उर्दू अदम में कहीं मिसाल नहीं मिलती इस जिमन में एक वाकिया जो कि उनके आलिंजा रेडियो के जमाने का है खाबिल जिक्र है राशित ने उस वक्त एक बहुत बड़े शायर यास यगाना चंगेजी को इंटर्वी के लिए बुलाया तो कुछ दोस्त अह ने ने उनसे कहा कि राशित भी आजाद नजम कहते हैं आप उनसे उनकी नजम सुने राशित दे अपनी नजम सुनाई तो यगाना ने उटकर उन्हें गले से लगा लिया और कहा कि अगर ये आजाद नजम है तो नहीं बाद में ये बात दावे के साथ कही जा सकती है कि राशित का हर मिस्रा वजन में है और पूरे कलाम में एक भी मिस्रा ऐसा नहीं जो वजन से खारिज हो जब कि आजकल के आज़ाद नल्म को मादर पिदर आज़ा जाता है और इसमें वजन का कोई खास ख्याल नहीं रख मुझबित सतह सियासी बगावत की है। राशिद के एहद में एशियाई मुमालिक पर गयर मुलकी ताख़तों का खबजा था और राशिद भी दूसरी गुलाम ख़मों के बाशिंदों की तरह इस गल्बे को ना पसंद करते थे। चुनाचे इस गल्बे के खिलाफ इहतेजाच का रंग राशिद के एहद के दूसरे शोरा के हाँ भी नज़र आता है। मगर राशिद ने इस बगावत को इस्तियारों की मदस्ते यूं पेश किया कि वो आफाखियत के हामिल हो गई। राशिद के हाँ जो इस्तियारे और तल्मियाद इस्टिमाल हुई हैं वो नामानूस और गहर रिवायती हैं इसलिए एकसर आम खारी के लिए उनका कलाम ना फाहिम भी हो जाता है। राशिद की शायरी अपने हम असर फ्रांसी सी और अंग्रेजी शायरी से मुतासिर है लेकि सबसे ज़्यादा उनकी शायरी अपनी हम असर शायरी से यानि फार्सी शायरी से मुतासिर हैं उनकी तल्मियाद और इस्तियारात की जड़ें बराह रास उनकी हम असर फार्सी शा का मुतालिया करना मददगर साबित होगा दुनिया में हर दोर में गैर मुल्की खब्जे की सुरत में वो नजमें जानदार और मुतारिक महसुस होती हैं ये रुजहान मावरा की चंद आखरी नजमों से शुरू हुआ और राशिद के दूसरे मजमुएं एरान में अजनबी में शिद्धत अख्तियार कर गया मावरा की नजमों में खास तोर पर इंतिकाम, शायर दर्मानदा, शराबी, बेकाना रात के सन्नाटे में और जन्जीर इस बगावत की मिसाले हैं नजम के आगाज में गुलाम हिंदोस्तान की तस्विर पेश करने के बाद, शायर अपने क्यालत का सिलसला यू आगे बढ़ाता है तुझे एक शायर दर्मानदा की उम्मीद ना थी, मुझसे जिस रोज सितारा तेरा वाबिस्ता हुआ, तु समझती थी के एक रोज मेरा जहने रसा और मेरे इल्मों हुनर, बहरो बरसे तेरी जीनत को गोहर लाएंगे नौनमी मराशिद ने नजम के इस हिस्से में कहा, तुझे कहा है, और आगे तु समझती थी कहा है शायर के इस अंदाज तकातुब से अंदाजा होता है, कि शायर की महभूबा है, या उसकी बीवी है ये फितरी बात है, कि आउरत अपने महभूब ये शोहर से उम्मीद रखती है, कि वो उसके लिए खुशियों की सौगात लाएगा इस मफ़ूम में देखते हैं तो शायर दर्मानदा जो बरतानवी सामराज का गुलाम है अपने गुलामी को महसुस करने के बावजूद इस खदर मजबूर है, कि वो अपने चाहने वालों की जिन्दगी की आड़वें पूरी नहीं कर सकता जब शायर दर्मानदा से उनका रिष्टा वाबिस्ता हो गया, और दोनों मिलकर रहने लगे तो घरवालों को ये उम्मीद हुई कि शायर दर्मानदा जिसके शोहरत के चारों तरफ चर्चे हैं, जिसके कलाम को लोग जबान जद कर लेते हैं, मुशायरों में उसकी वहवा होती है, वो अपने हुनर से कुछ हीरे मोती कमा कर लाएगा और इसके कलम से जादू से उनकी जिन्दगी में खुशाली आएगी, शायर दर्मानदा अपने इल्म हुनर से हीरे जवाहरात कमा कर लाने की बातें करते हुए, अपने शांदार माज़ी की तरफ इशारा करता है, जबके शाही दोर में दर्बार में शोरा की इज़त हुआ करती थी, उसे मलिक शोरा का खिताम मिलता था, मालो मनसब मिलता था, इज़त और जह मिलती थी, जागिरे मिलती थी, और वो एक खसीदा या नदर्बार में सुना दे, तो बादशाह खुश होकर उसकी जोली में हीरे मुती डाल देता था, अब वो दोर नहीं रहा, और नही के लफ़ों की कोई खदर रुखिमत नहीं, इसलिए इस से रिष्टा कायम करने वाले अजीज़ और अकारिब को जान लेना चाहिए, कि वो एक शायर दर्मानदा गुर्बत का मारा है, उसका जहन बहुत दूर की सोचता है, लेकिन उसकी फिक्र रसा की अब कोई खदर नही आगे शायर अपनी बदनसीबी का बयान जारी रखते वे कहता है, मिरे रस्ते में जो हायल हों तेरा नसीब, क्यों दूआएं तेरी बेकार ना जाएं, हो सकता है कि ये तकदीर का मामिला हो, या आमाल की सजा हो, कि जिस वक्त गुदा ने दौलत और इज़त जी थी, हमने आशकोशी में वक्त बरबात कर दिया, और हमें अपने आमाल बद की सजा मिल रही हो, और हमारे नसीब बदबख्त हो, शायर कहता है, तेरी रातों के सुझूद और नियास, इसका बास मेरा इलहाद भी है, ए मेरी शमय शबिस्तान वफा, भूल जा मेरे लिए, जिन्दगी खौब की आसुदा फरामोशी है, तुझे मालूम है मश्रिख का खुदा कोई नहीं, और अगर है तो सरापड़दा निस्यान में है, शायर कहता है, कि मश्रिख का खुदा कोई नहीं, हलांके एक तरफ तो उसकी महबूबा रातों में सजदे करती है, और दौाइं मांगती है, जिन्दगी की बेहतरी के लिए, लेकिन शायर को एहसास है, गो जिस में रह रहा है, वहाँ मसायल ज्यादा हैं जिन्दगी के, और अल्लह की तरफ से या खुदा की तरफ से, उसके हालाद भी नहीं सुदर रहे हैं, इसल्ध शायर कहता है, कि तो मसर्थ है, मे आप हुएदा हो जाएं यानि शायर उम्मीद करता है कि मसायल तो हैं लेकिन एक वक्त ऐसा जरूर आएगा कि हमें आजादी मिलेगी खुशाली मिलेगी और जिस सुबह की हमें इंतजार था वो सुबह जरूर आएगी तो इस तरह अजीज तलबा हम देखते हैं कि शायर दर् खुशाली और गुर्बत और इफ्लास का झिकर करते हुए सारे हिंदृस्तानियों की घुलामी की दौर की याद को ताजा किया है और इस उम्मीद का इधार किया है कि आजादी की सहर होगी और सब की जिनदगी में खुशाली आएगी यही इस नदम का मरकजी खियाल है इस कर दो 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 कर झाल झाल